चूड़ियों में विद्यमान क्रिया तरंगों के एकत्रीकरण के कारण चूड़ियाँ क्रिया शक्ति रूपी तरंगों से प्रभारित होती हैं। क्रिया शक्ति रूपी तरंगों के प्रत्यक्ष स्पर्श से स्त्री की सूर्य नाड़ी कार्यरत होती है और सूर्य नाड़ी से शक्ति रूपी तरंगों का वायुमंडल में प्रक्षेपण होता है। चूड़ियों द्वारा प्रक्षेपित क्रिया शक्ति रूपी तरंगों के कारण स्त्री के देह के सर्वोर रज तरंगों का गतिमान कवच बन जाता है। इस कारण वायुमंडल में विद्यमान अनिष्ट शक्तियों से स्त्री का रक्षण होने में सहायता मिलती है।